हेलो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से आपकी अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम करेंगे वैदिक सभ्यता यानी कि वैदिक संस्कृति के बारे में। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो पहले भी डाली है, अगर डिटेल में किसी ने पढ़ना हो तो डिटेल में जाकर वो पढ़ सकता है। प्लेलिस्ट में जाए और वहाँ आपको हिस्ट्री के जो है फोल्डर में वो आपको वीडियो मिल जाएगी। लेकिन वन लाइनर क्वेश्चन है, कुछ इंपॉर्टेंट रहने वाले, आज इसको देख लेते हैं क्योंकि आज आपकी जो है एच पी जी के की जो है हज़ार क्वेश्चन की जो हमने सीरीज चलाई है उसकी जो वीडियो है आज मैंने पार्ट 21 तक हमने ऑलरेडी कर लिया है। अगर आपने नहीं देखी है, चैनल पर पहली बार है तो प्लेलिस्ट में जाए, आप हज़ार क्वेश्चन की उस सीरीज के साथ भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। चलिए देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चन है आपके आपके हर एग्जाम में, किसी भी competitive exam की तैयारी कर रहे हैं अक्सर देखने को आपके यहाँ से क्वेश्चन मिलते हैं। आर्य भारत में मध्य एशिया से किस दर्रे से होते हुए आए? अब ये तो सभी को पता है कि आर्य कहाँ से आए, तो आर्य आए थे आपके मध्य एशिया से। अब ये क्वेश्चन आपका फिर से थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है कि किस दर्रे से होते हुए आए, तो ये आए थे खैबर दर्रे से, तो ये आपने ध्यान रखना है। आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? आर्यों का जो मुख्य व्यवसाय था वो क्या था? ये था आपका पशुपालन एवं कृषि, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। वन लाइनर क्वेश्चन है, डिटेल में मैं नहीं बताऊंगा, डिटेल में मैंने उस वीडियो में आपको बहुत अच्छे से समझाया। डिटेल में देखनी होगी तो आप जाइएगा प्लेलिस्ट में, आपको डिटेल में वैदिक सभ्यता के बारे में एक अलग सी वीडियो मिल जाएगी, आप उसमें देख सकते हैं। वन लाइनर क्वेश्चन है, डायरेक्ट आपको क्वेश्चन के आंसर बताता हूँ। आर्यों ने सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया? तो ये किया था आपका लोहा का। वहीं जो आर्य सबसे पहले भारत में कहाँ बसे थे? तो ये बसे थे आपके पंजाब में। वेदों का संकलनकर्ता किसे माना जाता है? तो वेदों का संकलनकर्ता माना जाता है वेद व्यास जी को। वेद संख्या में कितने हैं? चार है। कौन कौन से आपके? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। वैदिक युग में न में यव किसे कहा जाता था? तो वैदिक युग में जो यव कहा जाता था ये कहा जाता था आपके जौ को, तो ये आप ध्यान में रखेंगे। प्रथम विधि निर्माता किसे माना जाता है? ये माना जाता है मनु को। न्याय दर्शन किसने प्रचारित किया था? तो आपने बताना है। तो जो न्याय दर्शन है किसने प्रचारित किया था? तो ये किया था महर्षि गौतम ने, तो आपने इसको भी ध्यान रखना है। योग दर्शन के प्रवर्तक कौन है? तो ये है आपके पतंजलि मुनि। ये आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको ध्यान में जरूर रखिएगा। वैदिक युग में निष्क किसे कहा जाता था? तो वैदिक युग में निष्क कहा जाता था स्वर्ण आभूषण को, यानी आपने इसको जो है जो है आपने ध्यान रखना है किसको कहा जाता है? स्वर्ण आभूषण को, जो कि माथे के ऊपर लगाया जाता था। मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन है? तो मीमांसा दर्शन ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसको मैं इंपॉर्टेंट बोलूँगा वो आप उसको बिल्कुल रट्टा मार के जैसे मर्जी आप उसको याद करना, क्योंकि मीमांसा दर्शन का प्रतिपादक कौन है? ये आपका जैमिनी, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसे कहा माना जाता है या कहा जाता है? तो ये सरस्वती को। सामवेद का संबंध किससे है? ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किससे है? तो ये संगीत से है। तो आपको जो संगीत का उदय किससे माना जाता है? तो किस वेद से? तो ये सामवेद से माना जाता है।
यजुर्वेद का संबंध किससे है? तो यजुर्वेद का संबंध कर्मकांड से। वहीं अथर्ववेद का जो संबंध है वो है आपका जादू टोना से। तो याद रखेंगे यजुर्वेद का संबंध है आपका कर्मकांड से और जो सामवेद का संबंध है ये संगीत से है। अथर्ववेद का संबंध जादू टोना और औषधि से है। वहीं आदि काव्य की संज्ञा किसे दी जाती है? तो आदि काव्य किसे कहा जाता है? ये आपका रामायण को कहा जाता है। ऋग्वैदिक काल में पुरंदर किसे कहा जाता, कहा गया है या कहा जाता था? तो ये कहा जाता था इंद्र को। अष्टाध्यायी के रचनाकार कौन है? तो अष्टाध्यायी जो है ग्रंथ ये किसने लिखा था? ये लिखा था पाणिनि ने। तो इसके रचनाकार आपके पाणिनि है। अष्टाध्यायी के ये क्या था? संस्कृत का जो है व्याकरण का महाकाव्य था ये, तो ये भी आप ध्यान में रखेंगे। विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? तो ये है आपका महाभारत। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व का है, देखिए जहाँ विश्व की बात की जाए उसको आपने ध्यान रखना है। विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य महाभारत। ब्रीही शब्द का प्रयोग ऋग्वैदिक काल में किसके लिए किया गया? तो ये किया गया है आपके चावल के लिए। अगला क्वेश्चन है आपके पास, वैदिक नदी कुंभा का उद्गम स्थल कहाँ पर है? तो ये है आपका अफगानिस्तान में। गायत्री मंत्र की रचना किसने की? तो गायत्री मंत्र की जो रचना है किसने की? तो ये की थी विश्वामित्र में। वहीं गायत्री मंत्र का जो उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो ये आपने ध्यान रखना है, गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है आपका ऋग्वेद में। और ये गायत्री मंत्र किसको समर्पित है? ये आपके सूर्य देवता को समर्पित है। आदि कवि कहा जाता है तो आदि कवि कहा जाता है आपके वाल्मीकि को। विष्णु पुराण किस वंश से संबंधित थे? तो विष्णु पुराण आपके मौर्य वंश से संबंधित थे। तो मौर्य वंश की जो है किसने की थी स्थापना? तो ये की थी चंद्रगुप्त मौर्य ने, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। मत्स्य पुराण किस वंश से संबंधित है? तो आपने बताना है जो मत्स्य पुराण है ये किससे है? तो ये आपका आंध्र सातवाहन से है। वायु पुराण किस वंश से संबंधित है? वायु पुराण है आपका गुप्त वंश से। तो ये जो लास्ट के तीनों क्वेश्चन आप इसके पीछे जो स्टार देख सकते हैं, ये स्टार लगाए गए हैं, ये स्टार तभी लगाए गए हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तीनों, जिसके पीछे स्टार लगा हो आपने उसको ध्यान में रखना है, वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका हो जाता है। तो ये कुछ वैदिक सभ्यता से कुछ क्वेश्चन थे आपके लिए मैं लेके आया हूँ। आई होप आपको ये जो मेरा प्रयास है, मेरे एफर्ट आपको पसंद आ रहे हो, पसंद आ रहे हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिए। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में। बाकी हज़ार क्वेश्चन की अगर एच पी जी की सीरीज आपने नहीं देखी है तो उसको भी आप जाकर देख सकते हैं। अगर आप वीडियो बाद में देखते हैं, वो सीरीज हमारी कंप्लीट होती है तो प्लेलिस्ट में फिर भी आपको वो सारी वीडियो मिल जाएगी। बाकी मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।